नमस्ते, राम राम। कल अयोध्या नगरी में, श्री राम की अयोध्या नगरी में भव्य श्री राम जन्मभूमि मंदिर का Bhumi Pujan है। इस अवसर पर मेरी एक छोटी सी भेंट, एक नमन श्री राम को, अयोध्या नगरी को, सरयू नदी को, श्री राम चरित मानस, तुलसीदास कृत श्री राम चरित मानस अवधि में कृत था, उसकी कुछ पंक्तियाँ आपको पढ़कर सुनाऊंगी, जिसमें अयोध्या नगरी की महिमा, श्री राम की महिमा, उनके जन्म की महिमा, इन सब का वर्णन है। तो आरंभ करते हैं। तुलसीदास जी जिस तरह से आरंभ किया है उन्होंने, वैसे ही हम भी आरंभ करते हैं। मैं पहले आपको दोहा या चौपाई उसका अर्थ बताऊंगी और आगे फिर दोहा, चौपाई या छंद जो भी है उसको पढ़ूंगी। तो सबसे पहले आदरपूर्वक सबका नमन करके, विशेषकर श्री शिव जी का नमन करके तुलसीदास जी आरंभ करते हैं राम कथा। सादर सिवही नाई अब माथा, बरनऊ बिसद राम गुण गाथा, संवत सोलह सौ इकतीसा, करऊं कथा हरिपद धरी सीसा। यह विक्रम संवत है, किंतु उस वक्त भी श्री राम जन्मभूमि मंदिर के केवल अवशेष बाकी थे। आगे कहते हैं, चैत्र मास की नवमी तिथि मंगलवार को श्री अयोध्या जी में यह चरित्र प्रकाशित हुआ। जिस दिन श्री राम जी का जन्म होता है, वेद कहते हैं कि उस दिन सारे तीर्थ वहीं श्री अयोध्या जी में आ जाते हैं। नवमी भौम बार बंधुवासा, अवधपुरी यह चरित प्रकाशा, जेहि दिन राम जन्म श्रुति गावही, तीरथ सकल तहाँ चली आवही। जेहि दिन राम जन्म श्रुति गावही, तीरथ सकल तहाँ चली आवही। असुर, नाग, पक्षी, मनुष्य, मुनि, देवता सब अयोध्या आकर श्री रघुनाथ जी की सेवा करते हैं। बुद्धिमान लोग जन्म का महोत्सव मनाते हैं। आपके लिए इशारा काफी होगा। बुद्धिमान लोग जन्म का महोत्सव मनाते हैं, बाकी मूर्ख हैं। श्री राम जी की सुंदर कीर्ति का गान करते हैं। असुर नाग खग नर मुनि देवा, आई करही रघुनायक सेवा, जन्म महोत्सव रचहि सुजाना, करही राम कल कीरति गाना। सज्जनों के समूह उस दिन श्री सरयू जी के पवित्र जल में स्नान करते हैं। हृदय में सुंदर श्याम शरीर रघुनाथ जी का ध्यान करके उनके नाम का जप करते हैं। मज्जही सजन सज्जन वृंद बहु पावन सरजू नीर, जपहि राम धरि ध्यान उर सुंदर श्याम शरीर। वेद पुराण कहते हैं कि श्री सरयू जी का दर्शन, स्पर्श, स्नान और जलपान पापों को धोता है। नदी बड़ी ही पवित्र है, इसकी महिमा अनंत है, जिसे विमल बुद्धि वाली सरस्वती जी भी नहीं कह सकती। दरस परस मज्जन अरुपाना, हरई पाप कह वेद पुराना, नदी पुनीत अमित महिमा अति, कही न सकई शारदा विमलमती। यह शोभायमान अयोध्यापुरी श्री रामचंद्र जी को परम धाम देने वाली है।
सब लोकों में प्रसिद्ध है, अत्यंत पवित्र है। जगत में जो अनंत जीव हैं, इनमें से कोई भी अयोध्या जी में अगर शरीर छोड़ते हैं तो फिर संसार में नहीं आते। जन्म मृत्यु के चक्र से ये मुक्ति पा जाते हैं। राम धामदा पुरी सुहावनी, लोक समस्त विदित अति पावनी, चारि खानी जग जीव अपारा, अवध तजे तनु नहीं संसारा। इस अयोध्यापुरी को सब प्रकार से मनोहर, सब सिद्धियों की देने वाली और कल्याण की खान समझकर मैंने इस निर्मल कथा का आरंभ किया, जिसके सुनने से काम, मद और दम्भ नष्ट हो जाते हैं। सब विधि पुरी मनोहर जानी, सकल सिद्धि प्रद मंगल खानी, बिमल कथा कर कीनी आरंभा, सुनत नसाही काम मद दंभा। अब आगे आगे हम क्या सुनेंगे? आगे हम सुनेंगे उसका वर्णन जब श्री राम का जन्म हुआ, कौशल्या जी के पुत्र श्री राम जी का जन्म हुआ, उन्होंने किस प्रकार दर्शन दिया कौशल्या जी को, और उनके जन्म के बाद अयोध्या नगरी में क्या आ, हाल था लोगों का, लोग कितने खुश थे, कितने आनंद का वातावरण था, नगरी कैसे सजी हुई थी, इन सब चीज़ों का वर्णन भी बालकांड में है और वो मैं आपको उसके कुछ छोटे छोटे अंश सुनाती हूँ। सबसे पहले तो आ, इस दोहे में कहते हैं तुलसीदास जी कि लगन, तिथि, योग सब सभी कुछ जब अनुकूल हो गए, जड़ और चेतन सब हर्ष से भर गए, क्योंकि श्री राम जन्म का सुख धरती को मिलने वाला था। जोग लगन ग्रह बार तिथि सकल भय अनुकूल, चर अरु अचर हर्ष जुत राम जन्म सुखमूल। पवित्र चैत्र का महीना था, नवमी तिथि थी, शुक्ल पक्ष और भगवान को प्रिय अभिजित मुहूर्त था। दोपहर का समय, न बहुत सर्दी न बहुत गर्मी, पवित्र समय जब लोगों को शांति मिलती थी। नवमी तिथि मधुमास पुनीता, शुक्ल पक्ष अभिजित हरिप्रीता, मध्य दिवस अति शीत न घामा, पावन काल लोक विश्रामा। शीतल मंद सुरभित वायु बह रही थी, देवता हर्षित थे, संतों के मन में चाव था, वन फूले हुए थे, पर्वतों के समूह मणियों से जगमगा रहे थे, सारी नदियां अमृत की धारा की तरह बह रही थी। शीतल मंद और सुगंधित पवन का किस प्रकार वर्णन करते हैं। शीतल मंद सुरभि बह बाऊ, हर्षित सुर संतन मन चाऊ, बन कुसुमित गिरिगन मनियारा, स्त्रवही सकल सरिता अमृत धारा। और सुंदर अंजलियों में सजा सजा कर पुष्प बरस रहे हैं आकाश से, आकाश में घमाघम नगाड़े बज रहे हैं, नाग मुनि और देवता स्तुति करने लगे, बहुत प्रकार से अपनी अपनी उपहार भेंट करने लगे। बरसही सुमन सुअंजुली साजी, गह गही गगन दुंदुभी बाजी, अस्तुति करही नाग मुनि देवा, बहुविधि लावही निज निज सेवा।
आगे हम उस छंद को पढ़ेंगे जिसमें तुलसीदास जी ने श्री राम के जन्म की लीला का वर्णन किया है। कौशल्या माता के सामने पहले श्री राम अपने विराट रूप में प्रस्तुत होते हैं, अपने आयुध और अपने प्रभु के रूप में। तो कौशल्या माता को इस विराट रूप में को देखकर बहुत ही भक्ति का भाव आता है। उनको बहुत प्रकार से ज्ञान और बहुत प्रकार की बातें समझाते हैं प्रभु, और फिर उनकी विनती पर वो फिर शिशु रूप धारण कर लेते हैं। तो इन सारे छंदों को मैं एक साथ पढ़ूंगी। इनको पढ़ने का रिवाज, रोज़ पढ़ने का रिवाज बहुत घरों में है। मैं खुद भी पढ़ती हूँ इन छंदों को रोज़। भय प्रकट कृपाला दीन दयाला कौशल्या हितकारी, हर्षित महतारी मुनि मनहारी अद्भुत रूप बिचारी। लोचन अभिरामा तनु घन श्यामा निज आयुध भुजचारी, भूषण बनमाला नयन बिसाला शोभा सिंधु खरारी। कह दुई कर जोरी अस्तुति तोरी कही विधि करो अनंता। माया गुण गाना ज्ञानातीत अमाना वेद पुराण भनंता। करुणा सुख सागर सब गुण आगर जही गावही श्रुति संता। कह दुई कर जोरी अस्तुति तोरी कही विधि करो अनंता। माया गुण ज्ञानातीत अमाना वेद पुराण भनंता। करुणा सुख सागर सब गुण आगर जही गावही श्रुति संता। सो मम हित लागी जन अनुरागी भयु प्रगट श्रीकंता। ब्रह्मांड निकाया निर्मित माया रोम रोम प्रति वेद कहे। मम उर्सो बासी यह उपहासी सुनत धीर मति थिर न रहे। उपजा जब ज्ञाना प्रभु मुस्काना चरित बहुत विधि कीन चहे। कही कथा सुहाई मातु बुझाई जेहि प्रकार सुत प्रेम लहै। माता पुनि बोली सो मति डोली तजहु तात यह रूपा। की जय शिशु लीला अति प्रिय सीला यह सुख परम अनूपा। सुनी बचन सुजाना रोदन ठाना होई बालक सुर भूपा। यह चरित जेगावही हरिपद पावही तेन परही भवकूपा। जन्म हुआ श्री राम का, उसके बाद क्या हुआ? बहुत सारी रानियां दौड़ती हुई आई, शिशु की आवाज़ को सुनकर दासियां इधर उधर दौड़ने लगी, सारे पुरवासी आनंद में मग्न हो गए। सुनि शिशु रुदन परम प्रिय बानी, संभ्रम चली आई सब रानी। हर्षित जहाँ तहाँ धाई दासी, आनंद मगन सकल पुरबासी। Ayodhya नगरी का क्या वर्णन है? ध्वजा, पताका और तोरणों से नगर छा गया। जिस प्रकार से वह सजाया गया उसका तो वर्णन ही नहीं हो सकता। आकाश से फूलों की वर्षा हो रही है, सब लोग ब्रह्मानंद में मग्न हैं। कल आकाश से फूलों की वर्षा हो सकता है ना हो, लेकिन लोग आनंद में ज़रूर मग्न हैं, सिर्फ Ayodhya में ही नहीं देश में भी। ध्वज पताक तोरन पुर छावा, कहीं न जाई जही भांति बनावा। सुमन वृष्टि आकाश ते होई, ब्रह्मानंद मगन सब कोई।
स्त्रियां झुंड की झुंड मिलकर चली। आगे का वर्णन है, स्त्रियां झुंड की झुंड मिलकर चली, स्वाभाविक श्रृंगार किए ही दौड़ उठी। स्वर्ण कलश लेकर थालों में मंगल द्रव्य भरकर गाती हुई राजद्वार में प्रवेश करती हैं। वृंद वृंद मिली चली लोगाई, सहज सिंगार किए उठी धाई, कनक कलश मंगल भरी थारा, गावत पैठही भूप दुआरा। वे आरती करके निछावर करती हैं, बार बार बच्चे के चरणों पर गिरती हैं। मागध सूत बंदी जन गवैये रघुकुल स्वामी के पवित्र गुणों का गान करते हैं। करी आरती निवछावरी करही, बार बार शिशु चरणनि परही, मागध सूत बंदी गण गायक, पावन गुण गावही रघुनायक। राजा ने सब किसी को भरपूर ध्यान ज्ञान दान दिया, जिसने पाया उसने भी नहीं रखा, लुटा दिया। नगर की सभी गलियों के बीच में कस्तूरी, चंदन और केसर की कीच मच गई। सरबस दान दीन सब काहू, जेहि पावा राखा नहीं ताहू, मृगमद चंदन कुमकुम कीचा, मची सकल बीथिन बिच बीचा। घर घर मंगलमय बधावा बजने लगा, क्योंकि शोभा के मूल भगवान प्रकट हुए थे। नगर के स्त्री पुरुषों के झुंड झुंड जहां तहां आनंद मग्न हो रहे हैं। गृह गृह बाज बधाव, शुभ प्रगटे सुषमा कंद, हर्षवंत सब जहां तहां नगर नारी नर वृंद। तो ये थी तुलसीदास के शब्दों में श्री रामचरितमानस की कुछ पंक्तियां। आज Ayodhya में, देश में इसी प्रकार का आनंद छाया हुआ है। आइए हम सब इसी आनंद में सम्मिलित होकर कल के Bhumi Pujan का स्वागत करें। राम राम।